नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aim of learning में। बच्चों, आज की वीडियो का टॉपिक है शतबुद्धि सहस्त्रबुद्धि कथा, जो कि Chapter 10 है आपका, उसके solutions अर्थात अभ्यास प्रश्न मैं आपको कराने वाली हूँ। तो वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहिए और सभी अभ्यास प्रश्नों को हल करिए। तो सबसे पहले बच्चों आपको कॉपी में करना होता है शब्द और अर्थ, ठीक है। उसके बाद आप करेंगे हिंदी अनुवाद। हिंदी अनुवाद को समझने के लिए आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं, जिसकी link मैं यहाँ दे दूंगी, तो आप वहाँ जाइए और ये वीडियो ज़रूर देखें। अब जो अगला आता है वह है एक पदेन उत्तरत, अर्थात एक प्रश्न में आपको उत्तर देने हैं, ठीक है। यहाँ पहला प्रश्न क्या है? शतबुद्धि सहस्त्रबुद्धिश्च कुत्र निवसतः स्म, अर्थात शतबुद्धि और सहस्त्रबुद्धि कहाँ निवास किया करते थे? तो कहाँ निवास करते थे? जलाशय अर्थात तालाब में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर खा, जालहस्तः धीवरः कम उपगता, यानी हाथ में जाल लिए हुए मछुआरे कहाँ पर आए? तो जलाशयम अर्थात जलाशय में। नेक्स्ट प्रश्न है, कस्य एका बुद्धिरासीत, यानी कि किसकी बुद्धि, कौन एक बुद्धि वाला है? तो उत्तर कौन, उत्तर क्या है बच्चों यहाँ पर? मंडूकस्य अर्थात मेंढक। अगला है जलाशय बहव के संति, जलाशय यानी कि तालाब में बहव माने बहुत क्या है? उत्तर मत्स्यः, मत्स्य माने क्या बताया था मैंने? मछलियां। चलिए अगला प्रश्न क्या है, कह उक्तवान इति लिखत, यानी किसने कहा? तो यहाँ ऑप्शन दे दिए गए हैं, आपको सेंटेंस पढ़ के बताना है कि किसने कहा था। तो का यहाँ पे है एकस्मिन् जलाशये बहवः मत्स्या सन्ति, यह वाक्य किसका था? धीवरः यानी मछुआरे का। अगला है केवलम श्रवण, केवलम वचन श्रवण देव न भेतव्यम, यानी वचन सुनने मात्र से नहीं डरना चाहिए। बच्चे ये किसने कहा था? सहस्त्र बुद्धि मछली ने, ठीक है। अगला जो है वह है त्वम सहस्त्र बुद्धि असि, यह किसका वाक्य है? शतबुद्धि के द्वारा बोला गया यह वाक्य है। अगला है भौ मम तु एका एव बुद्धि, ठीक है, इसका उत्तर है मंडूकः। चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। यह प्रश्न है बच्चों मंजूषातः क्रियापदानि चित्वा वाक्यानि पूरयत, यानी कि मंजूषा से चुन करके आपको वाक्यों की पूर्ति करनी है, यानी fill in the blanks fill करने हैं। तो पहला आपका दिया गया है दो मत्स्यो डैश, तो डैश में क्या लिखेंगे? दो मछलियां जो हैं वे क्या करती थी? निवसतः इसमें, यानी कि निवास किया करती थी, वहां रहा करती थी। अगला है एको धीवरः डैश, डैश की जगह क्या आता है? अवदत। ठीक है, अगला है श्व अत्र जालम क्षेपस्यामः, हम कल यहाँ जाल डालेंगे। अगला है तव सदृश्य बुद्धि कस्यापि, डैश, डैश की जगह पे आएगा नास्ति। अगला है अहम त्वा सुबुद्धि प्रभावेण रक्षयिष्यामि। इस प्रकार से बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स आपके कंप्लीट होते हैं। अब अगला प्रश्न है बच्चों, हिंदी भाषायाम अनुवादम कुरुत, यानी आपको Sanskrit की वाक्य दे दिए गए हैं, लाइन दे दी गई है, आपको हिंदी में बदलनी है। तो पहला है तच्छुत्वा मत्स्य दुखेनो अभवन, इसका हिंदी अनुवाद क्या होता है? यह सुनकर मछलियां दुखी हो गईं। ठीक है, इसी प्रकार से यह सारे वाक्य कर दिए गए हैं। मैंने हिंदी अनुवाद में आपको सभी कुछ पढ़ाया है, तो वहां जा करके आप जरूर देखिए। ठीक है, अगला जो प्रश्न है वह है समास विग्रहम कृत्वा समासस्य नाम लिखित, यानी समास विग्रह कीजिए और उसका नाम बताइए। तो यहाँ पर आपको एक करके बता दिया गया है जलाशय है, इसको जब समास विग्रह करेंगे तो क्या बनेगा? जलस्य आशय। ठीक, यह आपका तत्पुरुष समास है। और अगला है जाल मध्य, इसका क्या बनेगा? जाल स्थल मध्य, यह समास है तत्पुरुष। ठीक है, इसी तरीके से आपका अगला है स्वपत्निम, इसका होता है स्वपत्निम, यह कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है जन्म स्थानम, जन्मस्य स्थानम, इसका समास विग्रह है और यह तत्पुरुष समास है। अगला है मत्स्य कर्म मंडुकः, तो इसका विग्रह करेंगे मत्स्य कुर्म मंडुकः च, यह है आपका द्वंद्व समास। अब आगे चलेंगे हम, निम्नलिखित पदानाम विभक्तिम वचनम च लिखत, यानी कि यहाँ पर आपको पद दे दिए गए हैं, उसकी विभक्ति और वचन आपको बतानी है। यहाँ पहला पद दिया गया है भवता, जिसकी विभक्ति है तृतीय और वचन है एक वचन। अगला है त्वा, तृतीय विभक्ति एक वचन। तान द्वितीय विभक्ति बहुवचन। धीवराह प्रथम विभक्ति बहुवचन का शब्द है और सर्पाणाम षष्ठी विभक्ति और बहुवचन का शब्द है। इसी के साथ बच्चों यह वीडियो और आपके पाठ के अभ्यास प्रश्न समाप्त होते हैं। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं कोई दिक्कत है या कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगी। और जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ठीक है, मैं मिलूंगी आपसे अपनी अगली वीडियो में। Thanks for watching.